Anurag bhadauria जी, अब मैं आपसे दूसरी बार कोशिश कर रही हूं कि शफीकुर रहमान पर आप जवाब दीजिए, आपको जवाब देना होगा।
जी। हम्म। देखिए सीधा देखिए सीधा, अरे जवाब दे रहा हूं,
उन्होंने कहा कि 21 तक अगर शादी होगी तो आवारगी करेंगी।
ठीक है, अब मैं जवाब दे रहा हूं। आपने बोला <clears throat> Samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने को कह रही है बचाव में आए, बचाव में नहीं आए। उन्होंने साफ साफ कहा, देखिए उनका व्यक्तिगत है मामला, हम पार्टी उनके साथ नहीं खड़ी, उन्होंने बोल दिया। उन्होंने ये भी बोला बुजुर्ग हैं वो, वो बानवे तिरानवे साल के हैं। और ये पत्रकारों की आदत है, खासकर कुछ पत्रकार हैं वो जानबूझ के उनसे शब्द, चूंकि उनके पास शब्दों की कमी है, वो बुजुर्ग आदमी है, उनको परेशान करते हैं।
निकालिए पूरा, पूरा निकालिए, एक सेकंड, एक सेकंड।
हम उनके, हम उनके बयान के साथ नहीं खड़े हैं, हम उनके, सुन तो लीजिए, अरे सुन तो लीजिए, हम उनके बयान के साथ नहीं खड़े हैं।
अरे Anurag bhadauria जी, Anurag bhadauria वेरी सैड,
मैं कह रहा हूं नहीं खड़ा हूं, कितनी बार बोलूंगा उनके बयान के साथ नहीं खड़ा हूं। इसलिए मैं आपसे कहता हूं कि अरे सुन तो लीजिए उनके, अरे बात तो सुन लीजिए, उनके बयान के साथ, अरे मेरी बात सुन लीजिए, अरे सुन तो लीजिए, अरे आ, आ, हो गया, आप मुझे बोलने दीजिए।
नहीं खड़े हैं तो फिर सबको कह रहे हैं कार्रवाई करने, तो आप क्यों नहीं कीजिएगा? और वो पहली बार नहीं कह रहे हैं, Shafiqur Rahman Barq हमेशा इस तरह का बयान करते हैं, देते हैं,
हम उनके बयान के साथ नहीं खड़े हैं। समाजवादी लोग महिलाओं को कितना सम्मान करते हैं आप जानते हैं। वन जीरो नाइन जीरो किसने बनाया महिला के सम्मान के लिए? समाजवादियों ने। BJP ने कुछ बनाया क्या आज तक? कोई भी उत्तर प्रदेश में कोई भी उन्होंने BJP महिलाओं सम्मान के लिए कोई काम किया क्या? एक समाजवादी थी जिसने वन जीरो नाइन जीरो महिला सम्मान के लिए बनाया। लक्ष्मीबाई अवार्ड किसने यहाँ पे घोषित किया? समाजवादियों ने। यहाँ वृद्धा महिला पेंशन किसने दी? समाजवादियों ने। इन्होंने क्या किया? जो वृद्धा महिला पेंशन हम दे रहे थे उसको भी रोक दिया इन्होंने आके।
तो आवारगी बोलेंगे तो शफीकुर रहमान आवारगी बोलेंगे?
महिला सम्मान मुझे सिखाएंगे? एक, एक राज्यसभा हमें सांसद भेजना था, वो भी हमने महिलाओं को भेजा
आपके चीखने से ना Anurag bhadauria जी, आपके लगातार चीखने से आप सही नहीं हो जाएंगे।
जी।
थोड़ा सा विनम्र होकर कभी तो बात सुनिए सर, लगातार मत बोलिए।
अरे मैं सही हूं, अरे विनम्र होके बोल रहा हूं मैं, अरे सच बोल रहा हूं।
हमारी सहयोगी ने जब उनसे पूछा कि आखिर लड़कियां करियर कैसे बनाएंगी, पढ़ाएंगी, या एक बार कुरेदने से नहीं बोले हैं। उन्होंने कहा कि 18 साल तक पढ़ा दिया ना माता।
अरे मैंने आपसे क्या बोला?
Anurag bhadauria, आपको सवाल सुनना होगा, लगातार मत बोलिए, ये आप, आदत आपकी ठीक नहीं है सर, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूं, आप सवाल कम से कम सुनिए।
मैंने आपसे क्या बोला?
जब हमारी रिपोर्टर सुप्रिया ने उनसे पूछा कि बच्चियां अपना करियर कैसे बनाएंगी, तो उन्होंने कहा कि 18 साल तक माँ बाप ने पढ़ा दिया ना, फिर ससुराल में पढ़ेंगी, ससुराल में पढ़ेंगी जाकर।
एक हाँ, मैं जवाब दे दूं? आप जवाब दे दूं मैं?
उसके बाद उन्होंने ये उन्होंने कहा कि बच्चे हैं, परिवार उनको देखना है। रिपोर्टर ने पूछा कि आप बच्चे चलाने, बच्चा पैदा करना ही लड़की की जिम्मेदारी है, और आप परिवार में ससुराल में जाएगी तो बच्चे होंगे। ये सब सब कुरेद रहा है रिपोर्टर।
हाँ, मैं उसका जवाब दे दूं? अरे मैं जवा-, जवाब दे दूं?
कैसी बात कर रहे हैं आप?
मैंने क्या बोला आपको? एक शब्द में बोला कि हम उनके बयान के साथ नहीं खड़े हैं, लेकिन जबरदस्ती ये बोलने के, बोलने की बात हो रही है कि नहीं नहीं आप उनके बयान के, मैं कह रहा हूं उनके बयान के साथ नहीं खड़े, हम लोग तो महिलाओं का सम्मान करने वाले लोग हैं। वही तो मैं गिना रहा हूं कि उनके बयान के साथ नहीं है, हम महिलाओं का सम्मान करने वाले लोग, तभी तो हमने बनाया वन जीरो नाइन जीरो, हमने महिला सम्मान के लिए बनाया। अगर हम महिला को सम्मान नहीं होता तो वन जीरो नाइन जीरो की बात करते, जिसको भारतीय जनता पार्टी ने कमजोर करने की बात की है।
तो शफीकुर रहमान साहब को क्यों ढो रहे हैं?
अरे मेरी बात ही नहीं समझे।
तो शफीकुर रहमान को क्यों ढो रहे हैं बर्क, ये जो Shafiqur Barq,
मैं हाँ, आप पार्टी की बात कर रहे हैं, व्यक्ति की बात कर रहे हैं? आप व्यक्ति की बात कर रहे हैं, पार्टी की बात कर रहे हैं? आप व्यक्ति की बात कर रहा हूं, मैं पार्टी की सोच की बात कर रहा हूं।
मैं दोनों की बात कर रही हूं।
पा-, नहीं, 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 हम, हम पार्टी की बात कर रहे हैं और पार्टी हमेशा किसी व्यक्ति से बड़ी होती है, किसी व्यक्ति के विचार से पार्टी हमेशा बड़ी होती है।
तो फिर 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 तो ये बात ये बात सुप्रिया जी भी बोल देंगी, यही बात संबित पात्रा भी बोल देंगे। ये जो आप, ये मुझे तो लग रहा है BJP और कांग्रेस का डिफेंस बता रहे हैं।
अरे तो BJP का तो काम ही, अरे Anjana जी, भारतीय जनता पार्टी, पार्टी का तो काम ही है बचाना। ये कहाँ आए थे हाथरस के मामले में जहाँ पे बच्ची के साथ अन्याय हुआ, कहाँ आए थे ये? नहीं आए ना। उन्नाव के मामले में कहाँ थे? बचाते तो घूम रहे थे। चिन्मय स्वामी के मामले में कहाँ थे ये? मैं इनसे पूछना चाहता हूँ, और मैं तो चैलेंज से कहता हूँ Anjana जी, एक इनसे पूछ लीजिए, उत्तर प्रदेश के अंदर महिला सम्मान के लिए कोई इन्होंने योजना बनाई हो, एक आध योजना गिना दे।
संबित जी हो गया, हो गया भदौरिया जी, हो गया, ठीक है, मैं समझ गई, कोई कार्रवाई नहीं।
ये पहले शांत होंगे तभी तो मैं बोलूंगा।
लेकिन संबित पात्रा जी, आप मुझे गिना दीजिए, ऐसा नहीं है कि आपकी पार्टी के नेताओं ने महिलाओं के खिलाफ बयान नहीं दिया, लेकिन, लेकिन भारत के इतिहास में कोई ऐसी पार्टी नहीं होगी जिसने महिलाओं के खिलाफ बयान देने की वजह से कार्रवाई की होगी किसी नेता के खिलाफ। इसीलिए बोलते हैं ये, इसीलिए मन बढ़ता है ऐसे तमाम नेताओं का। एक लंबी फहरिस्त है सर आपकी पार्टी में भी, लंबी फहरिस्त है कांग्रेस पार्टी में, samajwadi party में, लेकिन कोई भी शीर्षस्थ नेता ऐसी मिसाल नहीं कायम करता है। अगर है, अगर मैं गलत हूं तो आप बता दीजिए संबित जी।
देखिए Anjana जी, आप सही कह रही हैं, ये किसी एक पॉलिटिकल पार्टी में नहीं हुआ है। हाँ, किसी पॉलिटिकल पार्टी में ज्यादा हुआ है, किसी में कम हुआ है, मगर अमूमन समाज के हर धड़े में ये, ये मैं कहूंगा, ये जो जिस प्रकार की मिसोजिनी जिसको अंग्रेजी में कहते हैं, नारी के खिलाफ जो सोच है, ये समाज के हर धड़े में कहीं ना कहीं स्थापित है और इसे दूर करने की आवश्यकता खास करके हम पॉलिटिशियंस को तो है ही, क्योंकि हम तो रोल मॉडल हैं बहुत सारे लोगों के। अगर हम ही ठीक नहीं होंगे तो देश कैसे ठीक होगा। देखिए, मैं ये उदाहरण दूंगा कि भारतीय जनता पार्टी ने फलाने नेता को हटाया, उसको हटाया, तो इसको व्हाट अबाउटरी कहते हैं। और मुझे लगता है जब भी, चाहे वो हमारा नेता हो, किसी और का नेता हो, और उस दिन अगर मैं शुरू कर दूंगा कि मुलायम सिंह यादव जी ने कहा था कि लड़के तो लड़के होते हैं, वो तो रेप करेंगे ही, रेप पे क्या फांसी चढ़ा दोगे, तो ये सब चीजें उचित नहीं होगी, what अबाउटरी होगा।
ऐसा नहीं बोला, ऐसा नहीं बोला कि रेप करेंगे। नहीं नहीं Anjana जी, ये गलत बात है, ये BJP के प्रवक्ता गलत बात करते हैं।
नहीं, ये देखिए Anjana, Anjana जी, Anjana जी,
नहीं नहीं गलत बात करते हैं। उन्होंने कब बोला है रेप
ठीक है Anurag जी रुक जाइए,
मैं इनके बीच में
करेंगे?
आवाज नीची कीजिए, आवाज
क्या बात करते हो?
चिल्ला नहीं रहा था, दस
थोड़ी शब्दों की
नीची कीजिए, मैं जवाब लूंगी,
मिनट से सुन रहा था।
मर्यादा रखो, कम से कम
मैं जवाब लूंगी,
Anjana जी, इस
शब्द तो पहले समझो।
आवाज नीची कीजिए।
प्रकार की बहस में
क्या उन्होंने बोला रेप करेंगे?
नहीं, नहीं, एक, एक
एक तो ये बहस
क्या
बार में एक ही व्यक्ति
बहुत गंभीर
उन्होंने बोला रेप?
बोलेगा।
बहस है, चिल्लाते क्यों है ये बीच में?
प्लीज भदौरिया प्लीज,
Anjana जी शब्दों को करेक्ट कीजिए, ये गलत।
मैं, मैं प्लीज बोल लूं Anjana जी, उसके बाद अगर कहीं गलत हूं तो ये ठीक कर लेंगे Anjana जी।
ठीक है, आपको, आपको मैं टाइम दूंगी, आपको मैं टाइम दूंगी, आपको मैं टाइम दूंगी भदौरिया जी, बात पूरी कीजिए संबित जी।
हाँ देखिए Anjana, देखिए Anjana जी, मैंने कोई गलत बात नहीं की। नेताजी अर्थात मुलायम जी ने मुंबई में जाके कहा था लड़के तो लड़के हैं, रेप के लिए क्या फांसी चढ़ा दोगे लड़कों को? आप देख लीजिए, ये तो पब्लिक डोमेन में है।
बोला उन्होंने।
आजम खान ने 2019 के चुनाव के समय में जयाप्रदा के लिए कहा था, ये तो आजम खान ने जयाप्रदा के लिए, आजम खान तो बहुत नजदीकी हैं इनके, वो तो बूढ़े भी नहीं है, बुजुर्ग भी नहीं है, कोई कुरेद भी नहीं सकता उनको।
आ रही हूँ, आ रही हूँ अनुराग जी, आऊंगी आपके पास सर, बिल्कुल।
उन्होंने कहा था जयाप्रदा जो है वो भूरे रंग का अंडरगारमेंट पहनती है, इससे, इससे बुरा और क्या हो सकता है। अखिलेश यादव जी ने क्या कहा था? अखिलेश यादव जी ने एक पत्रकार महिला को कहा था, जब याद करिए बदायूं में दो महिलाओं के साथ रेप हुआ था और फांसी चढ़ा दिया गया था, जब वो महिला पत्रकार जा रही थी तो उस महिला पत्रकार को, बहुत जानी मानी पत्रकार है, उसको अखिलेश जी ने कहा था तुम्हारे साथ तो रेप नहीं हुआ है, तुम क्यों इतनी तत्पर हो वहां जाने के लिए? ये तो सबके बीच में हुआ था, सबने इस बाइट को सुना था। मगर ये व्हाट अबाउटरी का विषय नहीं है। मैं आज मुलायम जी पे बोलना भी नहीं चाहता था क्योंकि इस पे हमने सौ डिबेट किए हैं, आज से पहले सौ डिबेट किए हैं, मगर इसी व्हाट अबाउटरी के चक्कर में रमेश जी बच के निकल जाएंगे।
क्योंकि दस साल पहले हमारे नेता ने कहा था, पांच साल पहले इनके नेता ने कहा था, तुमने हाथरस में क्यों नहीं किया।
और विश्वेश्वर हेगड़े जी,
इस चक्कर में जिस व्यक्ति को आज हमें केंद्र में खड़ा करके उस पर डिस्कशन होना चाहिए वो बच के निकल जाएगा।
संबित जी, विश्वेश्वर हेगड़े जी, विश्वेश्वर हेगड़े जी भी निकल जाएंगे ना बच के?
मैंने कहा आपको, देखिए मैं तो कह रहा हूं विश्वेश्वर हेगड़े जी का मैंने ट्रैक रिकॉर्ड पूरा चेक किया है और मैं बिल्कुल मानता हूं किसी को हंसना नहीं चाहिए। अगर उन्होंने इस बोली पे हंसा है क्योंकि वो अनायास अचानक ही ये विषय आ गया, वो उससे पहले हंस रहे थे, अगर इस पे हंसा है तो उचित नहीं है।